उनिशो ग्यारा में घटी एक ऐसी घटना जिसने दुनिया भर के लोगों को हैरान कर दिया एक ट्रेन जो सुरंग में प्रवेश्ट तो करती है लेकिन फिर कभी दिखाई नहीं देती यह कोई साधारन ट्रेन नहीं थी इसे अब लोग भूतिया ट्रेन के नाम से जानते हैं आज हम आपको इस भयानक घटना की एक एक कड़ी बताएंगे जिससे आप भी इस रहस्य के जाल में फंस जाएंगे क्या सच में कोई ट्रेन गायब हो सकती है क्या उन एक सो चह यात्रियों का पता चल पाया आएए इस दहला देने बाली कहानी के हर मोड को जाने उनीशो ग्यारा की गर्मियों का समय था जनेटी एक्सप्रेस ट्रेन जिसे इतालवी धनी और विशिष्ट वर्क के लोग पसंद करते थे रोम से मिलान की ओर जा रही थी इस ट्रेन का नाम जनेटी एक्सप्रेस इसलिए रखा गया था क्योंकि इसे इतली के प्रिसिद उद्योगपती विटोरियल जनेटी द्वारा बनाया गया था और यह इतली की सबसे शानदार ट्रेनों में से एक मानी जाती थी यह ट्रेन अपनी भग्विता के लिए मशहूर थी लकडी के सुंदर इंटीरियर सोने की कढ़ाई से सजी सीटे और सबसे आधुनिक टकनिक से लेस थी यही वज़े थी कि इस ट्रेन में सफर करना उस समय लोगों के लिए गर्व की बात होती थी इस दिन ट्रेन में 106 यातरी सवार थे हर किसी का अलग अलग उद्देश्य था पर सब मिलान की ओर जा रहे थे इन यातरियों में कुछ प्रसिद लोग भी शामल थे जैसे जिया कोमो रोसी रोम का एक प्रसिद व्यापारी रोसी ने फाल ही में अपना नया व्यापार विस्तार शुरू किया था उनका मानना था कि मिलान में उसके नए सौदों के बाद उसकी बिजनस में जबरदस्त इजाफा होगा सोफिया मंटीनी इटली की एक मशहूर लेकिका भी इसी ट्रेन से जा रही थी उस वक्त उनकी किताबें देश भर में पढ़ी जाती थी वह अपनी नई किताब के प्रमोशन के सिलसले में मिलान जा रही थी लोग उनके काम की तारिफ करते नहीं ठकते थे और उनकी यात्राएं हमेशा चर्चा का विशय बनी रहती थी मारियो बियांची एक कुशल इंजीनियर जिसे मिलान में चल रहे एक महत्वपूम पर यूजना के लिए बुलाया गया था बियांची को इटली में तकनीकी क्रांती का एक बड़ा चेहरा माना जाता था और वहन नई तकनीक के प्रयोग के लिए मशूर थे जैसे ही ट्रेन रॉम से रवाना हुई हर कोई अपने सफर में खोया हुआ था कुछ लोग खिड़की से बाहर का दश्य नहार रहे थे तो कुछ अपने कामों में व्यस्त थे ट्रेन के भीतर का माहौल शान और आराम दायक था किसी को अंदेशा नहीं था कि कुछ ही देर में उनके जीवन में एक अन्होनी घटने वाली है जो सदियों तक एक रहसे बनी रहेगी इस सफर में ट्रेन को एक 13 किलोमीटर की अंधेरी सुरंग में जाना था जिसका नाम था लॉमबार्डी यह सुरंग 19 सभी सदी के अंत में बनाई गई थी इसे इटली के रेलवे नेटवर्क का एक महत्वपून हिस्सा माना जाता है और इसका निर्मार कई तक नीकी चुनोतियों के बावजूद पूरा हुआ लगभग दो घंटे का सफरते करने के बाद ट्रेन लॉमबार्डी सुरंग के करी पहुँचने लगी यह सुरंग इटली के सबसे लंबे और पुराने सुरंगों में से एक थी सुरंग से गुजरते समय यात्रियों को अकसर दरावनी कहानियों का ध्यान आता था जो स्थानिय लोगों के बीच मशहूर थी इस सुरंग के बारे में कई लोगों का कहना था कि यह शापित है प्राची माननेताओं के अनुसार इस इलाके में पहले कई युद्ध हुए थे और हजारों सैनेकों की मौत हुई थी स्थानी लोगों का मानना था कि इन सेनिकों की आत्माएं अब भी सुरंग में भटती हैं लेकिन जनेटी एक्सप्रेस के यात्रियों के लिए यह सब सिर्फ कहानिया थी उनके मन में कोई डर नहीं था ट्रेन अपनी पूरी रफतार से चल रही थी और जल्द ही उसने सुरंग में प्रवेश किया जैसे ही ट्रेन ने सुरंग में कदम रखा कुछ अजीब घटित होने लगा यात्रियों ने महसूस किया कि अचानक एक गहरी ठंड ट्रेन के भीतर फैलने लगी है बाहर का द्रिश्य पूरी तरह धुंदला हो गया जैसे सुरंग के भीतर कोई अजीब धुंद चा गई हो यह धुंद साधारण नहीं थी यह इतनी घणी थी कि ट्रेन की खिड़कियों से कुछ भी दिखाई देना बंध हो गया सुरंग के भीतर ट्रेन के चलते ही यात्रियों ने ट्रेन के इंजन से कुछ असामाने आवाजे सुनी यह आवाजे सामाने नहीं थी बलकि ऐसा लग रहा था कि इंजन के भीतर से किसी दूसरी दुनिया से आई चिखें आ रही हो यात्री एक दूसरे की ओर देखने लगे दर की लहरे फैलने लगी लेकिन ट्रेन अभी भी सुरंग के भितर थी कुछी पलो बाद ट्रेन में विजली चली गई और पूरा डिबबा अंधेरे में डूब गया तभी एक जोगार थमाका हुआ और यात्रियों की चिके गुंच बुखी सुरंग के भीतर जो कुछ हुआ वह आज भी अनसुलचा है ट्रेन ने सुरंग में प्रवेश्टु किया लेकिन फिर बाहर कभी नहीं निकली सुरंग के दूसरी ओर इंतजार कर रहे रेलवे अधिकारियों ने कई घंटे तक ट्रेन का इंतजार किया लेकिन वह कभी नहीं पहुँची रेलवे अधिकारियों को ये घटना बेहद अजीब लगी उन्होंने पहले सोचा की ट्रेन किसी तकनी की खराबी के कारण देरी कर रही होगी लेकिन जब कई घंटे बीट गए और ट्रेन का कोई अतापता नहीं चला तब उन्होंने खोज बीन शुरू की अगली सुबै रेलवे अधिकारियों और खोज दलों ने ट्रेन की खोज शुरू की लॉंबार्डी सुरंग के भीतर घुसने पर उन्होंने जो देखा वह चौंकाने वाला था सुरंग पूरी तरह से खाली थी वहाँ न तो किसी ट्रेन की भोगी थी और नहीं कोई यात्रियों का सामान या कोई निशान जिससे यह पता चले की ट्रेन यहां से गुजरी हो जब खोज दलने सुरंग में गहन जाच की तो वे कुछ खास जानकारी जुटाने में सफल रहे दो लोग एंटोनियो दे लुका और लूचिया पामिला जो ट्रेन की पिछली भोगी से कुदे थे उन्हें सडकों पर सही सलामत पाया गया ये दोनों यात्री अत्यदिक भेवित और मानसिक आगात में थे उनका कहना था कि जैसे ही ट्रेन सुरंग में प्रवेश करने लगी एक अजीब घनी धुन ने सब कुछ ड़क लिया और ट्रेन के भीतर एक असामान ने आवाज सुनाई दी जिसने उन्हें घेर लिया उनका कहना था कि धुन्द और अजीब आवाजों ने उन्हें इतना डराया कि उन्होंने ट्रेन से कुदने का निरने लिया कुदने के बाद वे सुरंग के बाहर एक सुरक्षित स्थान पर पहुँच गए लेकिन उनकी मानसिक स्थिती इतनी खराब थी कि उन्होंने घटना की सटिक जानकारी देने में कठिनाई महसूस की खोजदल ने दोनों से पूरी जानकारी ली लेकिन उनकी बेतरतीब और घबराई हुई बाते सच्चाई को सपष्ट नहीं कर पाई उनके बयान ने इस रहस्यमई घटना को और भी पेचीदा बना दिया क्योंकि उनकी कहानियों में कहीं गई चीजे बास्तविक्ता से कहीं जादा अजीब और अलोकिक लगती थी जनेटी एक्सप्रेस और उसके एक सो च्छय यात्रियों का क्या हुआ यह सवाल अब भी रहस्ये बना हुआ है क्या ट्रेंड किसी दूसरी दुनिया में प्रवेश कर गई क्या यह कोई अलोकिक घटना थी या कोई ऐसी वेग्यानिक घटना जिसे आज तक समझा नहीं जा सका सुरंग के भीतर हुई इस रहस्यमई घटना ने जनेटी एक्सप्रेस को एक भूतिया रहस्यमें बदल दिया और इसके एक सो च्छय यात्रियों की गुमशूदगी आज भी अनसुलजी है इस घटना के बाद इटली और दुनिया भर में अफवाहों का बाजार गर्म हो गया कुछ लोग मानते थे कि ट्रेन दूसरी दुनिया में चली गई है जब कि कुछ का मानना था कि ये अलौकिक शक्तियों का काम है विग्यान की दृष्टी से कुछ विशेशग्यों का मानना था कि सुरंग के पास कोई मैगनेटिक फिल्ड था जिसने ट्रेन को समय और स्थान की सिमाउ से परे भेज दिया हाला कि इन सिधानतों का कोई थोस सबूत आज तत नहीं मिला जनेटी एक्सप्रेस आज भी एक रहस से बनी हुई है जनेटी एक्सप्रेस के गायब होने के बाद से विश्व भर में इसके भूतिया स्वरूप की कई रिपोर्ट्स आई मेक्सिको में 1926 में सैन जोस के निवासियों ने एक पुरानी ट्रेन देखी जिसमें यातरी निर्जीव दिख रहे थे और ट्रेन धुन्द में गायब हो गई 1934 में अरजंटीना कोर्डोबा में एक किसान ने धुन्द से गिरी एक ट्रेन देखी जिसमें यातरी भूतिया स्वरूप में थे और ट्रेन अचानक गायब हो गई 1950 में इंगलेंड कमबरलेंड में लोगों ने रेलवे ट्रैक पर एक पुरानी ट्रेन देखी जो स्थिर थी और उसके यातरी खौपनाक थे ट्रेन के गायब होने की रिपोर्ट आई 1970 में जापान होकाइदो में एक ट्रेन प्रेमी ने बरफीले ट्रैक पर एक अजीब ट्रेन देखी जो धूंद में गायब हो गई और यातरी असामान ने दिखे हाल के वर्षों में भी दुनिया के विभिन हिस्सों से इस भूतिया ट्रेन के बारे में रिपोर्टे आती रही है अमेरिका भारत और यूरोप के कुछ हिस्सों में लोगों ने दावा किया कि उन्होंने जनेकी एक्स्प्रेस जैसी ट्रेन देखी है जो रात के समय या कोहरे में प्रकट होती है इन में से कुछ रिपोर्ट्स में यात्रियों के चहरे भयानक और स्थिर बताए गए है और ट्रेन अचानक गायब हो जाती है जब लोग उसके पास पहुंचने की कोशिश करते है इन घटनाओं ने जनेटी एक्स्प्रेस की गुमशूदगी के रहसे को और भी गहरा कर दिया है क्या ये सभी रिपोर्ट्स एक ही ट्रेन के इरद गीरद घुमती है क्या ये घटनाएं हमें उस रहसे माई घटना की बास्तविक्ता के और करीब लाती है या ये केवल विभिन स्थानों पर फैली एक ही के मुदंती है इन सवालों का उत्तर आज भी अनसुल जा है तो क्या सच में जनेटी एक्स्प्रेस एक भूतिया ट्रेन बन गई क्या उस दिन जब ट्रेन ने लॉंबार्डी सुरंग में प्रवेश किया वह किसी अंदेखे आया में चली गई क्या ट्रेन और उसके एक सुच्छे यात्री एक अलौकिक घटना का शिकार हो गए या ये सब केवल एक अजीब संयोग था क्या ऐसा हो सकता है कि ट्रेन के गायब होने के पीछे कोई दहरी रहस्य मैई शक्ती काम कर रही हो जो समय और स्थान की सिमाओ को पार कर सकती है या क्या ये सब कुछ स्थानी माननेताओं और पुरानी कहानियों का ही परिड़ाम है ये सवाल आज भी अनुत्तरित है और जनेटी एक्स्प्रेस का रहस्य अब भी हमें हैरान करता है क्या आपने भी कभी ऐसी किसी रहस्य मई घटना का सामना किया है या क्या आपके पास इस भूत या ट्रेन के बारे में और भी जानकारी या थ्योरी है क्रिपया अपने विचार और टिकपणिया हमारे साथ साजा करें अपना कमेंच जरूर करें और हमें बताएं कि क्या आप भी इस रहस्य में यात्रा का हिस्सा बनना चाहेंगे